जारखन नियोजन नीती को लेकर पूरे संताल परगना प्रमंडल में छात्र समन्वे समिती के बंद का व्यापक असर देखने को मिल रहा है। दुमका में फूलो जानो चौक पर सैंकडो छात्र सडक पर उतराए हैं और चारो और की सडकों को जाम कर दिया है। सडक पर त्रे आदिवासी छात्रों को कई अन्य संगिठनों का भी समर्थन मिला है। छात्रों के प्रमुक मांगों में 1932 के खतियान के आधार पर स्थानिय नीती बनाए जाने। त्यान के आधार पर ही नियोजन नीती बनाने। विक्तियों के विरूद अवेदन में हरता सिर्फ भारत के नागरिक नलिक जारखंड का स्थानिय निवासी भी लिखे जाने और साट-चालीस के अनुपात को अविलंब रद करने की मांग शामिल है। दुमका में बंद को देखते हुए जिला प्रशासन ने सुरक्षा को लेकर बड़ी संख्या में पुलिस बलों की प्रतिन्युक्ति की है। दसलग अलग जगह पर दंदाधिकारी तैनाप किये गए हैं। अभी तक कहीं से कोई अप्रिये घटना की खबर नहीं है। दुमका पाकुड, दुमका भागलपुल, दुमका गोड़ा रोड भी सांदोलन से प्रभावित है। इधर साहिब गंज में भी नियोजन नीती को लेकर बंदी समर्थक बंदी कराने निकले है। मुख्य मार्ग में बैटकर सरकार के खिलाफ नारिबार जी कर रहे हैं।